परमेश्वर का बड़े नाम की महिमा हो। परमेश्वर ने एक और बार हमारे जीवन में दिया है कि हम परमेश्वर के ये सन्निधान में आकर प्रभात मनन में एक बार और हम कुछ ध्यान रखने के लिए परमेश्वर ने एक अवसर दिया है, इसलिए परमेश्वर को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। आ, सबको प्रभु यीशु मसीह के मीठे और पवित्र नाम से जय मसीह की। आ, फिर से एक बार और ये प्रभात मनन में हम आ, परमेश्वर की बातें मनन करने के लिए अवसर दिया है। पिछले दिनों में हम उत्पत्ति के किताब बाईस अध्याय से कुछ बातें मनन कर रहा था। आज उसी का बारह पद तक हमने देखा है। आज हम तेरह और चौदह पद की ओर ध्यान दे। उत्पत्ति की किताब बारह अध्याय उसका तेरह पद में ऐसा लिखा है, तब इब्राहिम ने आंखों उठाई और क्या देखा कि उसके पीछे एक मेढ़ा अपने सींग से एक झाड़ी में बचा बंझा हुआ है। सो इब्राहिम ने आके जाके उस मेढ़े को लिया और अपने पुत्र की संधि होम बलि करके चढ़ाया है। तब इब्राहिम ने आंखें उठाई, आंखें उठाई। जब तक आंखें नहीं उठाता है कुछ भी बात हम देख नहीं सकता है। परमेश्वर का महिमा देखना है, हमको क्या करना है, हमारा आंख उठाना बहुत जरूरी है। इधर हम देख सकते हैं कि जब उसने आंख उठाया क्या देखा कि उसके पीछे एक मेढ़ा अपने सींग से एक झाड़ी में बचा हुआ है। देख, एक मेढ़ा पड़ा हुआ है। हो सकता है कई टाइम से वो मेढ़ा उधर ही पड़ा हुआ है, परंतु इब्राहिम को देख नहीं पाया क्योंकि उसने वो बिजी था, उसी ने होम बलि चढ़ाने के लिए बिजी था, इसलिए परमेश्वर का प्रोविजन को वो वो देख नहीं पाया। इधर हम देख सकता है कि परमेश्वर ने कितना अद्भुत रीति से उनके लिए एक एक प्रबंध किया है, प्रबंध किया है। जब इब्राहिम और इसहाक होम बलि चढ़ाने के लिए अपने घर से निकला है, तब से परमेश्वर ने भी एक मेढ़ा को अपने कई जगह से मोरिया पहाड़ की ओर लेके आया, और लेके आया है। वो होरेब पहाड़ की ओर लेके आया है। परमेश्वर कितना बड़ा है। उसके बाद हम ये देख सकता है कि जब इब्राहिम और इसहाक वो पहाड़ की ओर चढ़ने के लिए चालू किया है, जब दूसरा साइड से परमेश्वर ने एक मेढ़ा को भी ऊपर की ओर लेके आया है।
उधर उस वो भी नहीं, उसके बाद हम देख सकता है कि वो मेढ़े को उसका सींग से बांध के रखा है। एक मेढ़ा का ताकत का स्थान है उसी का सींग, उसी का सींग कहीं बंद बंद हो गया है, उसका मतलब वो वो शक्तिहीन हो जाता है, उसको इतना शक्ति है नहीं है। और कभी कहीं उनका हाथ उसका पाँव कहीं इसमें लग जाएगा तो भी उसी को ताकत मिल जाता था वो बाहर निकलने के लिए। परंतु इधर परमेश्वर का वो प्रोविजन, परमेश्वर का वो व्यवस्था कितना अच्छा है, कितना अच्छा है। पूर्ण रीति से परमेश्वर ने सब कुछ किया है। हम जानता है कि एक मेढ़ा और एक बकरी कहीं अकेले हो जाएगा तो इतना आवाज करता है। जब उसी ने कोई तकलीफ और परेशानी में फंस जाता है, जब उससे भी ज्यादा परेशानी, ज्यादा आवाज करता है, परंतु इधर वो मेमने का यह आवाज हम सुन नहीं पाता है। परमेश्वर ने वो सब उसी हिसाब से व्यवस्था करके दिया है। परमेश्वर का हाथ कितना बड़ा है, परमेश्वर का व्यवस्था कितना अच्छा है। प्रिय भाइयों बहनों, हमारे लिए भी परमेश्वर बहुत सारा चीज है ऐसी करके देता है, सब कुछ अच्छा ही के साथ वो करके देता है। उसके बाद हम देख सकता है कि सो इब्राहिम ने जाके इस मेढ़ को मेढ़ को लिया और अपने पुत्र की संधि होम बलि करके चढ़ाया है। वो उसको मेमने के लेने के लिए गया है। वो उसी का हृदय इतना इतना धन्यवाद से भरा हुआ है। वो खुशी का आंसू उसका आंख से निकलते हुए वो गया है। परमेश्वर कितना अच्छा है, मेरा बेटे को उसने बचाने के लिए परमेश्वर ने एक मेढ़े को भेजा है। कितना बड़ा है, कितना धन्यवाद है परमेश्वर का। हमारा प्रोविजन को भी हमारा जीवन में कर रहा है, दे रहा है। वो देखते हुए हम परमेश्वर को धन्यवाद करते हुए खुशी के साथ परमेश्वर को हम आराधना और महिमा करना चाहिए। इधर हम देख सकते हैं कि अपने पुत्र की संधि उसने होम बलि किया है। जब उसने ये होम बलि करने के टाइम उसी का धन्यवाद, मेरा बेटे को देख रहा है, ये मेढ़े को देख रहा है, वो उसी का हृदय धन्यवाद से भरा हुआ है। उसके बाद हम देख सकता है कि इसहाक साइड में खड़ा होकर सब कुछ बातें देख रहा है। वो वह इनका हृदय के अंदर कितना कितना विचार है चले गया है। मैं मरने का था, मेरे ऊपर ये चूरी आने वाला था, ये मेरे को मर मार डालने वाला था, परंतु मेरे जगहों में एक मेंढा मेढ़ा ने मेरे लिए जान दिया है। वो सब कुछ ध्यान से देखकर धन्यवाद के साथ, धन्यवाद के साथ इसहाक उधर खड़ा था। हम जानता है कि इसहाक कितना दिन इस दुनिया में रहा है, रोज उसी का जीवन परमेश्वर देता है। जब उसने याद करता था वो मेढ़े को, वो मेढ़े के कारण आज मैं जिंदा है, वो मेढ़े के कारण मेरा जीवन जीवन है, नहीं तो मैं कब से इस दुनिया से चले जाने वाला था।
मूसे का मृत्यु का आखिरी दिन तक उसने वो मेढ़े के बारे में, वो बलि के बारे में, वो होम बलि के बारे में याद करते हुए, याद करते हुए जीवन बिता दिया है। वो कितना धन्यवाद है। प्रिय भाइयों बहनों, हमारे जीवन में भी हमारा भी ये स्थिति था, परंतु हमारे जगहों में, हमारा संधि में प्रभु यीशु मसीह ने 2000 साल पहले कालवरी क्रूस पर हमारे लिए बलि चढ़ाया है। रोज हम उसको याद करें, उसी को धन्यवाद करें। कैसे इसहाक धन्यवाद किया है, कैसे अब्राहम ने धन्यवाद करके परमेश्वर को आराधना किया है। आइए इसी धन्यवाद के साथ, धन्यवाद के साथ परमेश्वर को आराधना करने के लिए परमेश्वर हमको सहायता करे। चौदह पद में लिखा है, और इब्राहिम ने उस स्थान को नाम यहोवा यिरे रखा है। उसके अनुसार आज तक भी कहा जाता है कि यहोवा के पहाड़ पर उपाय किया जाएगा। वो यहोवा यिरे नाम लिख दिया है। यहोवा उपाय करने वाले यहोवा है। हमारे जीवन में भी तकलीफ परेशानी का अवसर में हमको ये नाम हमेशा याद करना, यहोवा यिरे, परमेश्वर हमको याद करने वाला, परमेश्वर हमको सब कुछ देने वाला, करके देने वाला वो परमेश्वर कितना बड़ा है। ये यहोवा यिरा, यिरे का अनुभव हमारे जीवन में होना बहुत जरूरी है, ये याद करना बहुत जरूरी है। प्रिय भाइयों बहनों, हम भी रोज रोज वो कालवरी क्रूस की ओर देखते हुए धन्यवाद के शब्द, धन्यवाद के साथ परमेश्वर के लिए जिए, प्रभु के लिए हम जिए। ऐसी एक अच्छा मसीह के जीवन बिताने के लिए परमेश्वर इस वचन के द्वारा हमको सहायता करे, उसकी बड़े नाम की महिमा हो।